स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो। इससे नेक्स्ट लेक्चर आपके पास सबसे पहले जाएगा और शेयर करके अपने फ्रेंड्स को भी हेल्प कीजिए। चलिए फिर अभी इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। Welcome to the next session. और हमने पिछले लेक्चर्स में छह ट्यूटोरियल्स यानी छह ड्राइंग्स हमने डिस्कस किया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ तक टोटल एक्सरसाइजेस पिछले लेक्चर में बता दिया था। ओके, और आज के लेक्चर में हम लोग ये सब देखने वाले हैं, एक्सरसाइज सेवन से लेकर ये देखिए, एक मैंने यहाँ पर गलत आ गया था इसलिए मैंने हटा दिया है। तो ये ट्यूटोरियल एक्सरसाइज टेन तक देखेंगे और इसमें भी हमें नए नए टेक्निक्स और नए नए तरीके सीखने को मिलेंगे। ठीक है, किसी भी तरह से कोई दिक्कत आती है then feel free to ask. Okay, तो चलते हैं, स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहता हूं कि सबसे पहले तो हम लोग यहां पर अपना टेम्पलेट बना के रखे हैं। अगर हम यहां से कोई टेम्पलेट यूज करते हैं जैसे a cad dot D W T या फिर यहां से भी ले लेते हो a cad I S O dot D W T, तो आपको फिर से जो है यूनिट, लिमिट, बहुत सारे चीजें फिर से सेट करनी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पे अभी लेना छोड़ दिया है और हम क्या करेंगे, यहाँ से जो हमारा बनाया हुआ टेम्पलेट है, हालांकि आप यहाँ से भी ले सकते हो, you can see here हमारे पास माई टेम्पलेट इन एम एम नाम का एक टेम्पलेट है, इसको डायरेक्ट खोलिए। और इसको खोलने के बाद देखिए मैंने लास्ट टाइम में किसी को सिखाया था ये ड्राइंग, ठीक है, तो आप ये भी रख सकते हैं। मैं इसको सेव कर देता हूं, नो प्रॉब्लम। यहाँ से जो है document dot D W G file में है, आप यहाँ से नाम दे सकते हैं इसको, और आप चाहें तो इसको डिलीट भी कर सकते हैं। मैं इसको कर देता हूं डिलीट। सेलेक्ट करने के बाद इसको मैंने डिलीट कर, कर दिया है। हालांकि आने वाले लेक्चर्स में सिलेक्शन के भी बहुत से मैटर्स हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे वन बाय वन। बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को सीखना है, लेकिन कमांड के साथ साथ में हमारे असाइनमेंट्स भी अगर चलते रहें तो हमें ये पता चलेगा कि कौन सा कमांड का इस्तेमाल हम किस टाइप के ड्राइंग में करेंगे। ठीक है, तो हमारे लिए बेहतर प्रैक्टिस यही होगा कि कमांड के साथ साथ में हम लोग ड्राइंग्स को भी करते जाएं। जैसे कि आपने देखा कि मैंने पिछले लेक्चर में बताया लाइन, सर्कल, रेक्टेंगल और मैंने ऑफसेट बताया, ट्रिम बताया, ठीक है। तो इस तरह से टेंजेंट टेंजेंट रेडियस बताया, तो उसी का इस्तेमाल करके हम लोग ये ट्यूटोरियल्स बना रहे हैं। तो आज भी उसी कमांड का इस्तेमाल करूँगा जो भी मैंने डिस्कस किया है, ठीक है। फिर बाद में जाएँगे तो दूसरे टाइप के दूसरे लेवल के ट्यूटोरियल होंगे, तो उन ट्यूटोरियल में जो जो कमांड लगने वाले हैं उन सबको पहले कमांड को डिस्कस करेंगे, फिर जाके हम ट्यूटोरियल्स बनाएँगे। तो इस तरह से हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। तो चलिए लेट्स बिगिन। आज हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज नंबर सेवन से। मैंने क्या किया है, ये अपना फाइल खोल लिया है। आप चाहें तो एक नया भी ले सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे नया फाइल लेता हूँ तो ये डॉट डी डब्ल्यू जी फाइल नहीं रहेगा, ये जो भी लास्ट टाइम में हमने लिया था वही खुलेगा। फिर से अगर आप एक नया लेते हो तो वही वाला आने वाला है, ठीक है, क्योंकि मैंने जो टेम्पलेट लिया था वो लिया था। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ यहाँ से फिलहाल। ये सारी चीज़ें आप अगर चाहें तो क्लोज कर सकते हैं। और अगर मैं एक बार और दिखा दूं आपको कि यहाँ से मैं अगर ले लेता हूँ इधर से, तो भी वही काम हमारा आएगा, नो प्रॉब्लम, कोई डिफरेंस नहीं है। आप दोनों में से कोई भी ले सकते हो। एक और तरीका जो है हमने जो लिया था, ये भी तो हमारा खुद का टेम्पलेट है। किधर गया हमारा, ये देख लो माई ड्राइंग टेम्पलेट, तो इसका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देख लो, बस इसमें क्या है कि मैंने यूसीएस का लोकेशन सेट नहीं किया था, बाकी का सारी चीज़ें हमारे सेट हैं। तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके यूसीएस आइकन सेटिंग में जाके यूसीएस आइकन को सेट कर दीजिए। अब ज़रा सा इस ड्राइंग को गौर से देखिएगा कि ड्राइंग का जो थिकनेस है वो थोड़ा सा ज़्यादा है और डायमेंशन का थिकनेस हमारा कम है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ से जब भी आप ड्राइंग स्टार्ट करें तो ये आप थिकनेस को सिलेक्ट कर लीजिए, किस थिकनेस में आपको ड्राइंग बनाना है। फिर बाद में हम क्या कर लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा ortho mode, dynamic input, object snap tracking और ऑब्जेक्ट स्नैप बटन ऑन है या नहीं है। एक बार आप यहाँ पे भी क्लिक करके चेक कर लीजिए। फिर यूनिट वगैरह भी चेक कर सकते हैं, यू एन इंटर टाइप करके देख सकते हैं कि आपका यूनिट सही है कि नहीं है। एंगल की अभी हमें ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं इसको एज इट इज़ ज़ीरो में ही रहने देता हूँ। यहाँ पे इंटरनेशनल ही रहने दीजिए, मैं ओके कर देता हूँ, दैट्स ऑल, ठीक है। बाकी का हमें कुछ भी नहीं करना है। तो ज़रा सोचिए इसको बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एक रेक्टेंगल लेने की ज़रूरत है। And what we need to do, we need to calculate all this dimensions, 10, 10, 20 और ये हो गया मेरा 96, तो कितने हो जाएगा 116 बाय 25, 116 बाय 25 का मुझे एक रेक्टेंगल लेनी होगी, ठीक है। तो यहाँ से एक रेक्टेंगल की ज़रूरत है हम लोगों को। फिलहाल तो मैंने लिया ये रेक्टेंगल, इसको कहीं पर भी क्लिक कीजिए और पहले हम डालेंगे 116 टैब 25 इंटर, और इस तरह से लेने के बाद ज़रा सा जूम कर लेते हैं अपने स्क्रॉल को आगे करके। अभी आप देखेंगे कि जो भी हमने थिकनेस को अप्लाई किया था यहाँ पर, वो इस रेक्टेंगल में अप्लाई नहीं हुआ है। तो इसका रीज़न ये है कि आपका जो लाइन वेट बटन है वो ऑफ है। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो ये हमारा दिखने लगेगा, प्रॉपरली दिखने लगेगा।
बढ़ते हैं आगे। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस दिया हुआ है 10 का और इसकी जो हाइट है वो टोटल है 120 की। उसके बाद हम दो सर्कल लेंगे। तो यहाँ पे ज़रा सा देखिएगा, मैं एक लाइन लेता हूँ, इस एंड पॉइंट से ट्रैक करता हूँ क्योंकि मुझे लेफ्ट साइड में 10 डिस्टेंस डालनी है, मैं 10 डाल दिया, इंटर कर दिया। फिर ऊपर कितना जाना है 120, तो 120 टाइप करके इंटर कर दिया और यहाँ से आप स्पेस दबा सकते हो। इस तरह से मैंने इस लाइन को क्रिएट कर लिया है। अब यहाँ पे इस पॉइंट पे हमें दो सर्कल की ज़रूरत पड़ेगी, एक का डायमीटर है 50 और एक का डायमीटर है 100। तो प्रेस कीजिए सी फॉर सर्कल और ये है हमारा सेंटर। सेंटर में जाने के बाद आपके सामने एक डायमीटर का ऑप्शन आता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और पहला वैल्यू डालना है 50। फिर स्पेस करके आप कमांड को रिपीट कीजिए और फिर से आप सेंटर पे क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको डायमीटर लेना है, यहाँ से आपको ले लेना है 100 और enter. This is the way of creating both the circles. अब बढ़ते हैं आगे, ये भी हमें लेना पड़ेगा, लेकिन आपको यहाँ पे देख के थोड़ा सा सरप्राइज होगा कि बाबा ये यहाँ पे डिस्टेंस नहीं दिया हुआ है तो कितना लें हम, लाइन कितना लें, तो इसकी भी ज़रूरत हमें बिल्कुल भी नहीं है। देखिए कैसे करना है। सो सबसे पहले तो आप लाइन ले लीजिए, यहाँ से राइट साइड में आइए, ये देखिए ग्रीन डॉटेड लाइन मिल रहा है, आपको यहाँ बस 10 टाइप करना है और इंटर करना है ताकि इस लाइन का जो स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ से स्टार्ट हो और इसको आप जितना चाहें ऊपर ले लीजिए, स्पेस कर दीजिए। उसके बाद मैंने आपको एक कमांड बताया था टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल, तो हमें क्या करना है, टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल का इस्तेमाल करना है। तो आपको तो पता ही है यहाँ पे दिया गया है टेंजेंट टेंजेंट रेडियस, आप इस पे क्लिक कीजिए और ये देख लो यहाँ पे मैंने क्लिक किया, पहला टेंजेंट यहाँ पर ले लिया, दूसरा टेंजेंट और रेडियस इसका कितना है ये रहेगा मेरा 45, तो आप यहाँ से 45 लेके इंटर कर दीजिए और इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। फिर एक और लेना है हम लोगों को टेंजेंट टेंजेंट रेडियस, तो आप यहाँ से क्या कीजिए, फिर से लीजिए टेंजेंट टेंजेंट रेडियस, सॉरी फिर से लेते हैं, ये रहा टेंजेंट, कहीं पर भी इस लाइन पे आप किधर भी क्लिक कर दो, नो प्रॉब्लम, ये ऑटोमेटिक दिखेगा टेंजेंट टेंजेंट रेडियस और इस पॉइंट पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब इसका रेडियस कितना है 150, तो आप यहाँ से 150 इंटर कर दीजिए। Here is the way of creating this drawing. अब जो भी अनवांटेड चीज़ें हैं उसको हम हटा देंगे, तो उसके लिए मैंने आपको कमांड बताया है जिसको बोलते हैं ट्रिम। ये वो कमांड है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और स्पेस दबा देना है, आप यहाँ से हटा सकते हो, जो जो नहीं चाहिए आप उसको हटा दीजिए।
आराम से काम कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैं हूं ना। आप इसको भी हटा दीजिए और इसको भी आप डिलीट कर सकते हो यहाँ से। ट्रिम का शॉर्टकट जो होता है वो टी आर डबल इंटर होता है। तो अगर मैं यहाँ पे अंडू कर देता हूँ कंट्रोल जेड करके, सारी चीज़ें मैंने वापस ला लिया है। और अगर मैंने अपने कीबोर्ड से टी आर डबल इंटर या फिर डबल स्पेस करेंगे तो भी हमारा ट्रिम कमांड एक्टिव हो जाता है। तो इसमें भी आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, आपको जो अच्छा लगता है उस पर काम कीजिए। फिर इसको सेलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए। And here we have created our exercise number seven. अब यहाँ से हम क्या करने वाले हैं, सेंटर मार्क दिखाने वाले हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना है कि यहाँ से भैया मैं लाइन टाइप बदल देता हूँ। ये रहा हमारा लाइन टाइप बाइलियर, और सेंटर लाइन का कलर आप चाहें तो ऐसा येलो कलर का मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। ये हो गया हमारा। अब देखिए इसका सेंटर मार्क आपको है एनोटेट में, here you can see the centre mark. आपको बस इस सर्कल को सेलेक्ट कर देना है तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर सेंटर मार्क आ जाएगा और इंटर कर दीजिए। इस तरह से मैंने इसको ले लिया है। अगर आप इसके स्केल को भी बढ़ाना चाहते हो, ये जो स्केल दिख रहा है हमारा डॉटेड डॉटेड का, तो भी बढ़ा सकते हैं। तो बस आपको क्या करना है, एल टी एस टाइप करना है, लाइन टाइप स्केल, और यहां से इंटर कर देना है। उसके बाद देखिए आपके सामने बाय डिफॉल्ट आएगा वन का, मैं इसको थ्री कर देता हूं और इंटर कर दिया तो थोड़ा सा बड़ा हो गया। थोड़ा सा और बढ़ाना चाहते हो तो फिर से स्पेस करके रिपीट करो, मैं सिक्स ले लेता हूं। ये देखिए छः गुना बड़ा हो गया। फिर से ले लो, आप चाहो तो दस गुना भी ले सकते हो। तो in this way we are always free to increase the scale of any line type and मतलब क्या है, हम कभी भी उसको एडिट कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। ओके, <clears throat> यहाँ से हम ओके, ये रहा हमारा सेंटर मार्क। नाउ डायमेंशंस भी बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि विदाउट डायमेंशन हमारे लिए कुछ भी ठीक नहीं रहेगा। तो आप सियान ले सकते हो डायमेंशन के लिए। Let's apply the dimension. यहाँ से हमें लीनियर ले लेना है, इस पॉइंट को जाइए और इस पॉइंट को जाइए और यहाँ से आप देख सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो भैया आपको कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, तो मैंने आपको एक दो तरीके बताए हैं। फिलहाल तो हम लोगों को क्या करना चाहिए, डी इंटर करना चाहिए। डी फॉर डायमेंशन स्टाइल होता है, और यहाँ से आपको चले जाना है मॉडिफाई में, और मॉडिफाई में जाने के बाद सबसे आसान तरीका ये है कि आप प्राइमरी यूनिट्स में जाइए, I am sorry fit में जाइए। फिट में जाने के बाद यूज ओवरऑल स्केल यहाँ पर दिया गया है वन, मैं इसको क्या करता हूँ दस गुना बढ़ा देता हूँ और कर दिया मैंने ओके और क्लोज। ये देखिए ये एनफ है, नहीं लग रहा है, और भी जाता हूँ मैं बीस गुना कर देता हूँ। फिट में जाने के बाद आप इसको बीस या पच्चीस गुना कर दीजिए।
तब देखते हैं कैसा काम करता है। ये देख लो, ये हमें परफेक्ट लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ से फिर से डी इंटर कीजिए। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा जीरो दिख रहा है वो हमें नहीं चाहिए, तो आपको क्या करना चाहिए, मॉडिफाई में जाना है। उसके बाद हम लोगों को प्राइमरी यूनिट्स में जाना है और ये जो बटन है जीरो सप्रेशन में, इसको क्लिक कर देना है। इससे होगा ये कि जितने भी बेकार के जीरो हैं वो ऑटोमेटिकली हट जाएँगे। यहाँ से ओके कर दीजिए, यू कैन सी हियर. आप चाहें तो इसको पकड़ के बाजू में भी रख सकते हैं, इधर कर दीजिए। अब बढ़ते हैं आगे, यहाँ पे पकड़िए, ये रहे कंटिन्यू डायमेंशन, ये रहा हमारा एक, ये रहा हमारा दूसरा। आप चाहें तो बाद में भी इसको दिखा सकते हैं। यहाँ से मैंने लिया इधर और यहाँ से पकड़ के ऐसा भी ले लेंगे तो भी चलेगा, इसके बराबर में कर देता हूँ। फिर आप पकड़ के इसके टेक्स्ट को कर दीजिए बाहर की तरफ, यहाँ से आप ज़रा सा एडजस्ट कर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। ये रहा हमारा, कितना आराम से हम लोग कर सकते हैं। तो अगेन मैं लीनियर ले लेता हूँ, फिर से स्पेस दबाया, आप डायरेक्ट इस लाइन को भी सेलेक्ट करके कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप इस डायमेंशन को सेलेक्ट कीजिए, इस पॉइंट पे जाइए, ये है हमारा कंटिन्यू डायमेंशन, आप इसके बराबर में भी जा सकते हैं, ठीक है। ये रहा हमारा। तो जरा गौर कीजिएगा कि ये जो थोड़ा सा बाहर में लिया गया था, हमें भी थोड़ा सा बाहर कर लेना चाहिए इसको, ठीक है। ताकि देखिए कंसेप्ट ये है कि हमारा कोई भी डायमेंशन रहे वो ड्राइंग से हमेशा बाहर में ही लाई करना चाहिए, ठीक है। ये हमारा हो चुका है, देखो कितना कमाल का दिख रहा है, परफेक्टली डन, ठीक है। अब जरा सा मैं यहाँ पे डायमीटर दिखा देता हूँ, ये है हमारा डायमीटर। आप यहाँ से 50 स्पेस 100 आप इस तरह से भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो, जो ये पॉइंट है एक्सटेंशन, वो दोनों साइड से आना चाहिए, यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। तो हम लोगों को उसके लिए क्या करना होगा, press D for dimension style और इंटर कर दीजिए। मॉडिफाई, मॉडिफाई में जाने के बाद आपको मिलेगा फिट, और फिट में जाने के बाद ये देखिए ये एक ऑप्शन है draw dimension line between extension lines. आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक हो जाएगा और यहाँ से ओके कर दीजिए, यू कैन सी हियर. तो ये एक शानदार तरीका है, आई बात समझ में। इस तरह से हम उसको ले सकते हैं, you know, इस तरह से हम ले सकते हैं। ओके, अब एक और चीज यहाँ पर देखिएगा कि ये जो एरो है उस डायरेक्शन को चेंज किया गया था, आप इसको क्लिक कीजिए, यहाँ पे फ्लिप कर सकते हैं, फिर यहाँ पे फ्लिप कर सकते हैं, ऐसे ही आप फ्लिप कर दीजिएगा, किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसा मैं कहता हूँ ना वैसे बस आप लोग करते जाइए, तो आपको क्या है कभी भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और बहुत सारे टूल्स हम लोगों को सीखना भी बाकी है। ये देख लीजिए, ये आ गया। फिर जाके हमें क्या करना है, रेडियस लेना है। आप यहाँ से रेडियस ले सकते हो, आप इसको भी सेलेक्ट करके यहाँ पे रख दीजिए, फिर स्पेस करके रिपीट कीजिए, फिर मैं इसको भी पकड़ के यहाँ पे रख देता हूँ। अब ज़रा गौर कीजिएगा, ये देखो यहाँ पर अंदर लिया गया और ये भी इधर लिया गया। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला काम यहाँ पे जाइए, इसको हमें सेलेक्ट करना है और ये देखो मूव टेक्स्ट ओनली का एक ऑप्शन आता है, इस पे हमें क्लिक कर लेना है। और ज़रा सा मैं ऑर्थो को ऑफ कर देता हूँ ताकि मैं आसानी से इस पे यहाँ पे रख सकूँ। ठीक है, अब ज़रा गौर कीजिएगा, ये देखो कैसा आ गया है, है ना। अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे लेता हूँ मूव, अ, एबव डायमेंशन लाइन, तो ये देखो आ तो रहा है बट नॉट एग्जैक्टली जैसा यहाँ पर दिया गया है। तो हमें क्या करना होगा, डी फॉर डायमेंशन स्टाइल। मैं एक एक करके बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि बाबा कौन सा सेटिंग करने से क्या इफेक्ट होता है। यहाँ पे जाइए और देखिए हमारे पास मिलता है टेक्स्ट का। तो टेक्स्ट में जाने के बाद आप चाहें तो यहाँ पे आईएसओ स्टैंडर्ड पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे जाने के बाद आपको क्या कर देना है, अबव कर देना है। इससे हमारा काम बिल्कुल भी आसान हो जाएगा। यू कैन सी हियर, देख लीजिए कितने आराम से शिफ्ट हो गया ऑटोमेटिकली। ये सब भी हो गया। अभी इसको भी देख लेते हैं ज़रा सा, मूव टेक्स्ट ओनली ले लेता हूँ। यहाँ पे आप जाके प्रेस कर दीजिए। अगर ये सही से नहीं दिख रहा है तो सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से पकड़िए फिर से, और ये रहेगा above dimension line and that's all. तो in this way we have created the first tutorial for this session. ठीक है, बिल्कुल भी आसान है। अगर समझ में नहीं आता है then feel free to ask, कभी भी आप कुछ भी हमसे पूछ सकते हो। ओके, अब बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ। अगला पार्ट हमारा क्या है ये देख लो जरा गौर से। तो इसको बनाने के से पहले हमें देखना पड़ेगा कि इस ड्राइंग को हम शुरुआत कहाँ से करेंगे, जो कि बेहद ज़रूरी है। तो मैं शुरुआत करने वाला हूं ये छोटे सर्कल से, फिर ये बड़ा सर्कल, ठीक है, जिसका डायमीटर देख लीजिए 20 दिया हुआ है और इसका रेडियस 30 दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। यहां से मैं बाय लेयर ले लेता हूं, यहां पे पॉइंट थर्टी ले लेता हूं, एक लेता हूं सर्कल, ये लिया सेंटर, इसका रेडियस 30। ऑर्थो को याद रखिए, ऑन रखिए हमेशा। रेडियस तो इसका 30 हो गया, इसका डायमीटर 20 हो गया। आप यहां से फिर से ले सकते हो, ये लिया डी फॉर डायमीटर और 20, ठीक है, इसका काम हो चुका है। अब देखिएगा जरा गौर से, इसके सेंटर और इसके सेंटर के बीच का डिस्टेंस देखिए, यहाँ पे 50 प्लस 40 दोनों को मिला के 90 हो गया। और यहाँ पर देखिएगा तो ओनली 85 दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये है 90 माइनस 85 बचेगा 5। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो आपका 5 का होगा, ये जो पोर्शन है इसका, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, एक तो मैं ऊपर जाता हूँ 40 में और इधर मैं 5 शिफ्ट करूंगा, फिर रेडियस लूंगा 15 का। तो उसको लेने के लिए हमें क्या करना है ज़रा गौर से देखिएगा।
तो उसके लिए हमें क्या करना है, जस्ट एक लाइन ले लेना है, ठीक है। या तो हम सर्कल लेने के बाद उसको मूव भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो फिलहाल मैं यहाँ से एक लाइन लेता हूँ ऊपर की तरफ, 40 डाल दिया, इंटर किया, और इधर जाऊंगा 5, इंटर इंटर। अब इस कॉर्नर पे मुझे एक सर्कल चाहिए जिसका रेडियस होगा 15 का। तो आप यहाँ से सर्कल लीजिए, ये है इसका सेंटर पॉइंट और मैंने डाल दिया 15। इतना होने के बाद आप अगर चाहें तो इस लाइन को डिलीट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आई बात समझ में? अब हमें एक टेंजेंट लाइन लेने की ज़रूरत है। यहाँ पे आप ज़रा सा गौर कीजिएगा तो हम लोगों को पता चलेगा कि बाबा यहाँ से हमें एक टेंजेंट लाइन की ज़रूरत है। तो देख लीजिए कैसे करना है। आप डायरेक्ट यहाँ से लाइन लीजिए और क्या है, शिफ्ट बटन को दबाइए और राइट क्लिक कीजिए, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है टेंजेंट। ये देख लो, यहाँ पे आप कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए, नो प्रॉब्लम। शिफ्ट बटन को दबाइए रखिए और रा-, राइट क्लिक करके फिर से आप टेंजेंट ले सकते हो। तो ये देख लो यहाँ पे टेंजेंट आ गया। तो इस तरह से क्या होता है, ये मेरा टेंजेंसी अप्लाई हो जाता है, ठीक है। एक और तरीका है इसको लेने का, आप यहाँ से इसको इरेज कर सकते हो। डायरेक्ट क्या कीजिए, लाइन लीजिए और अपने कीबोर्ड से टी ए एन प्रेस कीजिए, तो इस तरह से आपका टेंजेंट दिखाएगा। फिर से आपको टेन लेना है और यहाँ पे जैसे ही ये टेंजेंट का आइकन दिखे आप क्लिक कर देना है। ये हमारा काम हो गया है। अब ज़रा सा गौर कीजिएगा कि हमें इसको भी बनाना पड़ेगा। तो मैंने आपको बताया था कि पॉली लाइन हम कैसे लेते हैं। तो पॉली लाइन का लेने का फ़ायदा ये हो जाएगा कि हम एक ही झटके में लाइन ले सकते हैं और आर्क ले सकते हैं, फिर से लाइन ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे छोटा सा लाइन है, देन यहाँ पे हम टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल बना लेंगे। अब देखते हैं आगे क्या होता है। सो तो यहाँ पे हम पॉली लाइन लेते हैं और इसको यहाँ से मैंने स्टार्ट किया। टोटल डिस्टेंस यहाँ पे क्लिक कर दो, ये टोटल ले रहा है 90, 50 प्लस 40, यहाँ पे देखिएगा टोटल 90 हो गया। फिर हमें क्या चाहिए, आर्क चाहिए। तो आपको क्या करना होगा, आर्क पे क्लिक करना होगा। अब देखिए इसका रेडियस कितना है, तो यहाँ पे दिया गया है 15 का। तो ये पूछ रहा है यहाँ से यहाँ तक टोटल डायमीटर, तो हमें 30 डालना होगा। फिर आपको क्या करना है, एक स्ट्रेट लाइन लेनी है, छोटा सा स्ट्रेट लाइन लेना है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे लाइन पे क्लिक कर दो और ये बड़ा कितना लिया है ये तो बताया नहीं है, इसलिए हम क्या करेंगे, बड़ा सा ले लेता हूं यहाँ तक। उसके बाद हम स्पेस कर देंगे। अब जो करना है हम लोगों को, ये टेंजेंट टेंजेंट रेडियस लेना है, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखिएगा ये है हमारा टेंजेंट टेंजेंट रेडियस। अब यहाँ पे एक टेंजेंट लेना है, दूसरा टेंजेंट लेना है और रेडियस कितना है जरा गौर कीजिएगा, 50 का। तो आप यहाँ से 50 डाल दीजिए।
That's all. तो इस तरह से करके मैंने सारे काम कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, ट्रिम कर लेना है। तो टी आर डबल स्पेस मैंने बताया है, जहां पर भी मैं स्पेस बोलता हूं इसका मतलब आप इंटर का भी यूज वहां पे कर सकते हो। आप डिलीट कर दीजिए, ये सारी चीजें हमारे लिए अभी किसी काम के नहीं है, आप इन सारी चीजों को डिलीट कर दीजिए। ये देखो कितना परफेक्टली हमारा काम हो चुका है। और मैं आपसे बताना चाहूंगा कि यहाँ पे जरा गौर कीजिएगा, इसको बोलते हैं स्लॉट या फिर इलोंगेटेड होल आप बोल सकते हो, ठीक है। तो इसको बनाने का कैसा ये देख लीजिए। तो सबसे पहले तो मैंने बताया है आपको कि पॉली लाइन से ही हम इसको कर सकते हैं। तो यहाँ इस जगह से हमें स्टार्ट करना है, तो वो स्टार्ट कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको पॉली लाइन लेना है, इस सेंटर को थोड़ा ट्रैक कीजिए और ऊपर कितना जाना है तो सिक्स जाना है। सिक्स मैंने क्यों लिया, क्योंकि देखिए इसका टोटल डायमेंशन बारह है, मैंने सेंटर से लिया ऊपर तो सिक्स का आएगा। और उसके बाद हमें क्या करना है, इधर जाना है फोर्टी का, एंटर कर दिया। फिर आपको लेना है आर्क, और आर्क का जो टोटल डायमीटर लेना है वो ट्वेल्व लेना है, एंटर कर दिया। फिर आपको लाइन लेना है, आप लाइन पे क्लिक कीजिए। फिर यहाँ से मैंने फोर्टी लिया, एंटर किया। फिर आपको लेना है आर्क, तो आर्क ले लीजिए और यहाँ पे आप चाहो तो डायरेक्ट क्लोज पे क्लिक कर सकते हो। ये देख लो कितना कमाल का है, you know it's very nice, okay. और इस तरह से मैंने इसको भी पूरा बना लिया है। डायमेंशन थोड़ा सा फास्ट में अप्लाई कर लेते हैं हम लोग। और यहाँ से आप जरा देख सकते हो, ये ले लेता हूं मैं बाय लेयर बाय डिफॉल्ट वाला, ठीक है। अब यहाँ से मैंने रेडियस लिया, इसको सेलेक्ट करके ऐसे ले लो, स्पेस करके रिपीट कर सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हो कितना कमाल का दिख रहा है, परफेक्टली डन। यहाँ से भी हम ले सकते हैं, कितना कमाल का दिख रहा है। और इधर से हमें क्या करना है, डायमीटर लेना है, तो आप यहाँ से इसका डायमीटर भी ले सकते हो, ठीक है। आप इधर इधर जहां पर भी रखना है आप रख दीजिए, नो प्रॉब्लम। और लीनियर डायमेंशन की भी हमें ज़रूरत है तो आप लीनियर भी ले सकते हो। यहाँ से पकड़िए, फिर इसके बाद यहाँ पे जाइए, एक ये क्लिक हो गया, फिर स्पेस करके आप रिपीट कर सकते हैं, ऐसा ये ले लेता हूँ। फिर आपको इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ से जाने के बाद हमें क्या करना है, कंटिन्यू डायमेंशन, तो आप यहाँ से इसको भी यहाँ तक रख सकते हैं, स्किप कर दीजिए, ठीक है। और इधर से भी हमें एक और लेने की ज़रूरत है, आप यहाँ पे पकड़िए, देन यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है। So it is looking very simple, you know, देख लो कितना कमाल का दिख रहा है, कोई किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। ये भी परफेक्ट दिख रहा है, ये भी परफेक्ट दिख रहा है, यू कैन सी। अब बात कर लेते हैं जरा सा सेंटर मार्क की। तो यहाँ पे आपको मिलेगा, ये देख लीजिए यहाँ पे सेंटर मार्क है, यहाँ पर सेंटर मार्क है, तो आप वहां पे सेंटर मार्क दिखा सकते हो, ठीक है। अब जरा सा मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, मेक it like this, और ये ऑटोमेटिकली हमारा सेंटर में ही रहता है। आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो और इसको भी सेलेक्ट कर सकते हो, हियर यू कैन सी, ठीक। दिस इज द वे. आप अगर चाहें तो इस सेंटर मार्क को और इस सेंटर मार्क को दोनों को सेलेक्ट करके होम में जाइए, मॉडिफाई में जाइए और इसको कर दीजिए आप सेंड टू बैक, ताकि हमारा डायमेंशन ऊपर दिखे, है ना। या तो आप इसको पकड़ के थोड़ा ऊपर भी ले सकते हैं, you know, ताकि हमारा नीट एंड क्लीन दिखे। क्या है, इतना शानदार तरीके से आप सीख जाएँगे कि आने वाले दिनों में आप मुझे thanks बोलेंगे, ठीक है, कि वाह। बस हमारे साथ बने रहिए और क्या है, जो जिस तरीके से मैं बताता हूं उस तरीके को फॉलो कीजिए, ठीक है। It's perfect. एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो आप बोलोगे कि नहीं हुआ है, सो ठीक है। एक एक पॉइंट जो है कोर्स कंप्लीट होने के साथ ही आपको पता चल जाएगा कि क्या आपने सीखा है, सो ठीक है। ये हमारा रहा आज का दूसरा ट्यूटोरियल, ठीक है। आप इसको पकड़िए, यहां से मूव कमांड लीजिए, बेस पॉइंट लीजिए और इसको अब जरा सा सरका दीजिए, ठीक है, नो इशू। ये हमारा हो गया। आप चाहें तो इसको कंट्रोल प्लस एस प्रेस कर सकते हैं, ये हमारा सेव हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं अगले ड्राइंग की तरफ, जरा इसको गौर कीजिएगा, एक्सरसाइज नंबर टेन, और आज के लिए हम इतना ही रखेंगे, ठीक है। एक्सरसाइज टेन होने के बाद आप लोगों को जरा प्रैक्टिस करनी चाहिए, ठीक है। इसको बनाने से पहले हमें क्या करना है, जरा सा पिछले कमांड्स को रिमाइंड करने की जरूरत है। मैंने आपको ऑफसेट बताया है, कॉपी बताया है, सब कुछ बताया है, आर्क बताया है, तो हमें वो सारे टूल्स यहां पर अप्लाई करने हैं, ठीक है। यहां पर देखिएगा आपका रेडियस है टेन का, डायमीटर है थर्टी फाइव का, तो दो सर्कल हमें लेनी होगी। तो बस उसी तरह से फिर से आपको क्या कर देना है, बाय लेयर में चले जाना है। यहां से आपको, है ना, ये रहा हमारा, क्लिक करेंगे, इसका डायमीटर कितना, रेडियस टेन ले लेता हूं और फिर से मैं स्पेस करता हूं, रिपीट कर दिया सर्कल, यहां पे डायमीटर थर्टी फाइव, एंटर। मैंने इन दोनों सर्कल को सेलेक्ट किया, कॉपी, इसको बेस पॉइंट और इस डायरेक्शन में या इस डायरेक्शन में जिधर आपको लेना है ले सकते हो। कितना लेना है, यू कैन सी हियर फिफ्टी, आप यहां से फिफ्टी टाइप कर दीजिए, इंटर कर दीजिए, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको एक टेक्निक बताता हूं, जरा जरा सा आप क्या कीजिए, एक लाइन ले लीजिए यहां से यहां तक, और फिर आपको क्या करना है, इसके यहां से यहां तक ऐसा कुछ ले लीजिए। अब जरा गौर से देखिएगा, मुझे इस सेंटर लाइन से यहां पे लेना है दस, फिर थर्टी टू, फिर फोर्टी फाइव, टेन, थर्टी टू, फोर्टी फाइव, ऑफसेट लेना है। मैंने यहाँ पे ऑफसेट को क्लिक किया, ऑफसेट डिस्टेंस डाला टेन, एंटर। याद रखिए कमांड की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपका स्पीड नहीं चलेगा, ठीक है। ये रहा टेन, यहां से फिर मैं थर्टी टू, फिर मैं यहां से फोर्टी फाइव, एंटर, ये हो गया। देन यहां पे देखिएगा टेन का है, फाइव इधर फाइव इधर, उसी तरह से लेना है हम लोगों को। आप इधर से टेन टेन का भी ले सकते हैं और अंदर वाला मैं फाइव ले लेता हूं, ये हो गया फाइव, और यहां से भी आप फाइव का ले लीजिए। आई बात समझ में? अब टी आर डबल स्पेस, ये हटाओ, ये हटाओ, ये सब हटाओ, ठीक है। अब ये भी हटा सकते हैं, और बाकी का जो लाइंस है वो आप डिलीट कर दीजिए, इसकी हमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगला काम यहाँ से भी करना है, टी आर डबल इंटर, जो भी लगे अनवांटेड आप उसको हटा दीजिए, डिलीट कर दीजिए। ओके, फिर टी आर डबल इंटर करके इधर और इधर भी हटा दीजिए। आप ज़रा सा मैच करके देख लीजिए कि हमने सही काम किया है कि नहीं किया है। बिल्कुल परफेक्टली डन। अब काम आगे, ज़रा गौर कीजिएगा इस जगह पर, यहाँ पर लिया गया है आर्क और मुझे लगता है स्टार्ट पॉइंट दिया हुआ है, एंड पॉइंट भी दिया हुआ है और इसका रेडियस भी दिया हुआ है। तो मैंने आर्क में आपको बताया था स्टार्ट एंड रेडियस टाइप का आर्क, ठीक है। पिछले लेक्चर में जरा गौर से रिवाइज, रिवाइज कर लीजिएगा। ये रहा स्टार्ट एंड रेडियस, यहाँ क्वाड्रेंट से लिया गया स्टार्ट पॉइंट, ये रहा आपका एंड पॉइंट और रेडियस इसका कितना है 25, ये डाल दीजिए। और फिर हम इसको क्या करेंगे, मिरर करेंगे। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको मिरर में जाना है, first point of mirror line, second point of mirror line और से नो टू इट। ये हो गया हमारा। अगला काम क्या है, जरा गौर कीजिएगा। यहाँ पर तो आर्क दिया हुआ है बट रेडियस नहीं दिया हुआ है, तो रेडियस को हमें एज्यूम करना होगा जो कि होगा 17.5 का, क्योंकि ये दिया हुआ है 35 का, तो 35 का आधा हम ले सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको थर्टी पॉइंट, अ, सेवनटीन पॉइंट फाइव ले सकते हो। आप चाहें तो यहाँ से टेंजेंट टेंजेंट रेडियस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये लिया, इसको आप क्लिक कीजिए, इसको भी क्लिक कीजिए, ऑटोमेटिकली यहाँ पर 17.5 आ जाएगा। इंटर कर दीजिए। ये 17.5 क्यों आया पता है? क्योंकि लास्ट टाइम में हमने ये बड़ा वाला सर्कल लिया था ना जिसका डायमीटर 35 है, इसीलिए वो आया। ऐसा नहीं कि ऑटोमेटिक ले लेता है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ये क्योंकि मैंने पिछली बार में इस सर्कल को क्रिएट किया था और इसका डायमीटर 35 लिया था, इसलिए वो 17.5 आपको दिखा रहा था, ठीक है। अब टी आर डबल स्पेस कर दीजिए, इन सबको आप ट्रिम कर दीजिए। तो जो जरूरी चीजें हैं उसको रहने दीजिए, नहीं है उसको आप हटा सकते हो। यू कैन सी हियर। अब मैं आपको रिकमेंड करूँगा भैया इन सबको हटाइए, है ना। और क्या करना है, हमें स्टैंडर्ड वाला ये लेना है, क्या बोलते हैं उसको, सेंटर लाइंस, ठीक है। तो यहाँ से पकड़िए, पहले तो मैं सेंटर लाइन लेता हूँ, इस लाइन को पकड़ा और इस लाइन को पकड़ा। एक और गलती क्या हो गई, हमने ये जो टाइप लिया था, ये देखो यहाँ पे पॉइंट थर्टी ही है, तो आपको यहाँ पे बाय लेयर करना पड़ेगा, ठीक है। फिर मैं एनोटेट में जाता हूँ, यहाँ पे जाइए, इसको सेलेक्ट कीजिए और इसको सेलेक्ट कीजिए, यू कैन सी हियर। फिर यहाँ सेंटर मार्क ले लेता हूँ, ये ले लेता हूँ और बड़ा वाला ये भी ले लेता हूँ। इस तरह से मैंने इसको कंप्लीट कर लिया। आप बड़ा करना चाहें कर दीजिए, नो इश्यू। इसको भी ज़रा बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा दीजिए, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ले लेंगे तो चलेगा। In this way we have created this part, exercise number 10. Okay, and now it's time to apply the dimensions. Okay, let's have a look. यहाँ से मुझे यहाँ तक 50, यहाँ से पकड़ लेता हूँ मैं यहाँ तक, ये हमारा वर्टिकल डिस्टेंस इसका 10 है। आप ज़रा सा चाहें तो इसको ऊपर की तरफ कर सकते हैं और इसको पकड़िए, फिर यहाँ से कंटिन्यू में जाइए, ये हमारा हो जाएगा 32, फिर ये हमारा हो जाएगा 45, स्केप कर दीजिए, या you can see. फिर से स्पेस स्पेस करके आप रिपीट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहे तो इसको यहाँ पर भी प्लेस कर सकते हैं, आपकी मर्जी। It's perfect, everything is perfect, you know. ये हो गया। फिर से स्पेस ले लो, यहाँ से पकड़ के यहाँ तक जाओ, ये हमारा 20 आ चुका है। That's all. और क्या बाकी है भैया हम लोगों को, और क्या चाहिए? रेडियस चाहिए। तो आप चाहें तो रेडियस इधर दिखा सकते हो, नहीं तो डायमीटर भी चाहें तो डायमीटर भी दिखा सकते हैं, आपकी मर्जी। और इसको पकड़िए, यहाँ पे जाइए, मूव टेक्स्ट ओनली कर दीजिए, ठीक है। यहाँ से मूव टेक्स्ट ओनली कर देता हूँ और तो को करूँगा ऑफ, आप इसको यहाँ पे प्लेस कर दीजिए, ठीक है। और अगर नहीं हो रहा है सही जगह से तो आप इसको एबव द डायमेंशन लाइन पे क्लिक कर दीजिए। इस तरह से ये हमारा बन चुका है। बताइए, ये हमारा हो गया है। अब ज़रा इसको मैं अरेंज कर देता हूँ, इसको पकड़ के एम फॉर मूव, यहाँ से मैं ज़रा सा ऑर्थो को, है ना, इधर से मैं थोड़ा इसके पास ले लेता हूँ, इसको पकड़ लिया, ऑर्थो ज़रा सा मैं ऑफ कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ, ठीक है, लाइक this. आप ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा मैं ये रहेगा हमारा और इसको मैं इसके बराबर में करना चाहता हूँ, you know, just track it, ताकि थोड़ा सा ये हमारा स्पेस हो जाए अच्छे से। ऑर्थो को मैं ज़रा ऑन कर लेता हूँ, ठीक है, मैं ज़्यादा कुछ नहीं जाऊँगा। You can see here, ये हमारा आ चुका है। अब ज़रा सा मैं क्या कर लेता हूँ, एक यहाँ से मैं ये, ये वाला ले लेता हूँ, ये, ये वाला ले लिया, या तो फिर मैं ग्रीन ले लेता हूँ और यहाँ से मैं एक बॉर्डर लाइन ऐड कर देता हूँ। Other load B for border कर दो और यहाँ पे बॉर्डर 1 या बॉर्डर 2 आप ले सकते हो, ठीक है, आपकी जैसी मर्जी ले लीजिए। ओके कर दीजिए, ओके कर दीजिए। अब यहाँ से मैं बॉर्डर वाला लाइन ले लेता हूँ और देखिए यहाँ से मैं एक रेक्टेंगल भी ले लेता हूँ, ठीक है। तो इन this way हम एक बॉर्डर लाइन भी क्रिएट कर सकते हैं। ये देख लो परफेक्ट प्रेजेंटेशन के लिए। हालाँकि इसका कलर जो होता है बॉर्डर का by default colour blue colour में होता है यहाँ से, लेकिन डार्क बैकग्राउंड है इसलिए मैं ग्रीन ले रहा हूँ। और ज़रा सा मैं इसका स्केल थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। इसको सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल 1 प्रेस करेंगे। कंट्रोल 1 प्रेस करने के बाद यहाँ पे उसका लाइन टाइप स्केल है, मैं 6 गुना बढ़ा देता हूँ। It is looking good. थोड़ा सा मैं और कम कर देता हूँ, ये हमारा हो गया है। थोड़ा मैं इसको ऑफसेट भी कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ से आप पकड़िएगा तो ज़्यादा नहीं, मैं 5 के आसपास ले लेता हूँ। Here you can see we have created exercise number, uh, कौन सा लिया है, seven, nine and ten. I hope ये तीनों के तीनों पार्ट जो हैं, तीनों के तीनों ड्राइंग अच्छे से समझ में आया होगा। मैं आपको क्या कर रहा हूँ, जेड फॉर जूम कर लेता हूँ, ओ फॉर ऑब्जेक्ट कर लेता हूँ, इसको सेलेक्ट कर देता हूँ। Here you can see your whole efforts is here. Okay, if you want to type here something then type कर सकते हैं, प्रेस कंट्रोल जीरो। और अगर टाइप करना है यहाँ पर exercise number seven, seven, nine and ten, then आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, या एक्सरसाइज नंबर सेवन एट नाइन भी टाइप कर सकते हैं। यहाँ से देखिएगा तो आपको मल्टी लाइन टेक्स्ट मिल गया है, यहाँ पे आप ऐसे ड्रैग कर सकते हो, ठीक है, और क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पे आपको आराम से मिलता है। एक्सरसाइज ई एक्स कर देता हूँ सिर्फ, कितना है हमारा सेवन एट एंड नाइन, ठीक है। आप जरा सा स्पेस डाल दीजिए इन सब में ताकि देखने में अच्छा लगे। और मैं क्या कर देता हूँ, इसको सेलेक्ट करके ज़रा सा मैं इसकी साइज को बड़ा कर देता हूँ, दस ले लिया, इधर क्लिक कर दो, ठीक है। It's looking very nice. हालांकि टेक्स्ट का जो कलर होता है वो आप यहाँ से कर देते हैं magenta, you know, it's looking very nice. आप इसको कंट्रोल प्लस एस प्रेस कर दीजिए। इस तरह से मैंने बना दिया है ये तीनों। आई होप ये सारे ट्यूटोरियल्स आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, और किसी भी तरह से कोई दिक्कत आती है then feel free to ask.